हेलो नमस्कार दोस्तों, जब हम बाज़ार जाते हैं तो हमारे पास मोबाइल रहता है। अपने मोबाइल कैलकुलेटर से हिसाब kaise kare, यानी पचास रुपये का भाव केला है और बीस रुपये में केला कितना आएगा, हज़ार रुपये का भाव कोई सामान है पचास रुपये का कितना आएगा, ऐसी बिल्कुल छोटी छोटी बेसिक जानकारी इनके द्वारा हम अपना तुरंत डाउट क्लियर कर सकते हैं कि दुकानदार ने मुझे इतने रुपए का इतने भाव से यह सामान सही दिया। जैसे हम केले की बात कर लेते हैं, केले का भी भाव क्या चल रहा है, पचास रुपये पर के जी, मुझे चाहिए बीस रुपये का। तो मैं दुकानदार के पास गया और मैंने डायरेक्ट बोल दिया कि आप बीस रुपये का मुझे केला दे दो। अब दुकानदार ने कुछ ग्राम मुझे तोल के दिया। अब वो उसने सही दिया या गलत दिया वो मैं क्या करूँगा, अपना मोबाइल निकालूंगा, कैलकुलेटर निकालूंगा। कितने का ले रहा हूँ, बीस का। भाव क्या है, पचास। जितने का ले रहे हूँ उसमें भाव का भाग दे दो। कितना आ गया दोस्तों, जीरो पॉइंट चार किलोग्राम, यानी जीरो पॉइंट चार किलोग्राम यानी कितना है, चार सौ ग्राम। देखिए जो ग्राम होता है वो किससे गुणा हो जाता है, किलोग्राम जो है उसको ग्राम में बदलते हैं तो किससे गुणा हो जाता है, हज़ार से। तो किलोग्राम की जगह आपका क्या आ जाता है बच्चों, ग्राम आ जाता है, ठीक है। या देखिए आप जो वेट मशीन देखते हैं तो उसमें कैसा दिखाई देगा, चार सौ ग्राम जीरो पॉइंट चार ऐसे दिखाई देगा, ठीक है। ओके समझ गए। अब जैसे हम एक और एग्जांपल लेते हैं, मैं खरीदने गया काली मिर्च। काली मिर्च का भाव था क्या, सात सौ रुपये पर किलो, और मेरे को लेनी थी काली मिर्च पचास रुपये की। कितने रुपए की, पचास रुपये की। तो मैंने क्या किया, पचास में सात सौ का भाग दे दिया। तो यहाँ पे मेरी कितनी आ गई, ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो सात आएगा किलोग्राम में, यानी कितना ग्राम, सत्तर ग्राम। देखिए पहले स्थान पर होता है तो सौ, दो सौ, तीन सौ, चार सौ ऐसे, ठीक है। यहाँ पे दूसरे स्थान पे होता है तो दस ग्राम, बीस ग्राम, तीस ग्राम, ये आप जानते हैं, ठीक है। तो हमें पाँच ग्राम चाहिए तो तीसरे स्थान पे जो नंबर आ रहे हैं वो क्या है आपका, पाँच ग्राम, दो ग्राम, तीन ग्राम, ओके। हालांकि हमारा सत्तर ग्राम, अस्सी ग्राम ऐसे ही जो नॉर्मल कांटा होता है उसमें हम ऐसे ही देखते हैं। ऊपर के डिजिट हम ज़्यादातर काम में नहीं लेते, या तो ये सौ ग्राम, दो सौ ग्राम ये काम में लेते हैं, या फिर ये वाले काम में लेते हैं सत्तर ग्राम, पचास ग्राम, ओके। यह बेसिक जानकारी होगी। अब हम उल्टा कर लेते हैं। कैसे उल्टा ये कर देते हैं कि हमें बीस रुपए में जैसे कितना ग्राम दिया था, चार सौ ग्राम। चार सौ ग्राम अपना वेट मशीन में कैसे दिखाई देगा, ज़ीरो पॉइंट चार ऐसे दिखाई देगा। तो ये किस भाव पड़ा होगा, भाव निकालना है। तो देखिए हमने किया क्या था, उल्ट, उसका उल्टा कर देंगे। हमने क्या किया था, बीस में पचास का भाग दिया था तो बराबर। अब हमें ये वाली राशि ज्ञात करनी है। तो अब हम उल्टा क्या करेंगे, ये कितने का आया, बीस का, कि, आ, कितना किलोग्राम है, जीरो पॉइंट चार किलोग्राम यानी चार सौ ग्राम है। तो पॉइंट चार का इसमें भाग देंगे तो हमारे पास इसका भाव आ जाएगा। यानी भाव निकालना है तो भी हम अपना जो वैल्यू है वेट मशीन में जो वैल्यू आ रही है उसका जितने रुपए का हमने लिया उसमें भाग दे देंगे, और उल्टा ये निकालना है तो उसमें भाव का भाग दे देंगे। ओके, समझ गए होंगे आप, ठीक है। एक दूसरा एग्जांपल लेते हैं। जैसे मैंने सत्तर रुपये की काली मिर्च ली और दुकानदार ने मुझे कितने दी, वेट मशीन में कुछ ऐसा लिखा हुआ आ रहा है, ठीक है, जो कांटा है वेट करने का उसमें कुछ ऐसा लिखा हुआ आ रहा है। अब मैं चाहता हूं कि ये क्या भाव रही होगी, तो मैं क्या करूंगा, कितने के लिए, सत्तर की कितनी आ रही है वेट मशीन में, ये आ रही है, ये कितना ग्राम है, ठीक है, तो इसमें भाग दिया तो क्या आ गया भाव दोस्तों आपका हज़ार आ गया। और यदि इसके साथ जैसे पाँच है तो ये भाव आपका कम होता जाएगा, एक है ये, ठीक है, ओके, और जैसे आठ है या नौ है तो इसके हिसाब से आगे जो भी आपका वैल्यू चेंज होगा उसके हिसाब से ये भाव आपका देख सकते हैं कम ज़्यादा होता रहेगा। ओके, तो ये बेसिक जानकारी थी। video कैसा लगा नीचे कमेंट कर बताएं। अन्य video देखने के लिए हमारे चैनल की प्लेलिस्ट पर विजिट करें।